चलो शतीज गड़की जन जाती है ना अब आस बास आवाज खतम शतीज गड़की जन जाती है नोट्स लाएगी ना आराम से बंद ने करना अब पूरा बंद मत कर नोट्स लाएगी हो चले तो आपके PSC में लगभग आप मान के चले इस हिस्से से 15 कोश्चन तक उमीद की जा सकती है ना जन जाती पढ़ेंगे मतलब हम जन जातियों के रहन सैन पढ़ेंगे उनकी जो परंपराएं है संस्कृती है जो वैवाहिक धाचा है जो उनके खान पान है ये सब पर इनकी उत्पत्ती ठेक है इसके विशह में तो आज इ इसन डेवलेप्मेंट हुए है कुछ विकास हुए है कुछ समिधान में इन से संबंदित कुछ गतिविदियां हुई है उसके बारे में बात करेंगे उसके बाद हम कल से एक-एक ट्राइप पकड़कर उनकी उत्पत्ती से लेकर उनकी पूरी स्थिती तक विस्तार से जनजाती सुदूर एवं दुर्गम छेत्रों में रहने वाले लोगों के समूह जिनकी अपनी बोली विशिष्ट संस्कृती आर्थिक विवस्था एवं सामाजिक विवस्था होती है उन्हें जनजाती कहा जाता है ठ्राइब जनजाती किसे कहा जाता है बहुत सिंपल है यह वर्ष 2881 प्रकाशित एक एतिहासिक संधर कार्ए दधी in गैजेटिया आफ इंडिया के अनुसार एक जनजाती एक सामानने नाम रखने वाली एक सामानने बोली-बोलने वाली एक सामाने चेत्र पर कब्जा करनेवाले और आम तोर पर अंथरविवाही नहीं होने वाले पर समूह होते हैं, definition है ये, किसी विशिष्ट समाजिक समूह धार्मिक संप्रदाय जातिया जाती समूह के भीतर विवा करने की प्रथा होती है, अपने ही ग्रूप में नहीं करते हैं, बलकि अन्य समधा में करते हैं, ठीक, इंट्रोड़क्री है, समधानिक प्रावधान देखिए, भारती समिधान जंजाती समूह को परिभाशित नहीं करता, जितनी भी जंजातिया को, किसे हम जंजाती समूह कहेंगे, इसकी परिभाशा समिधान में नहीं है, लेकिन समिधान में इससे सम्मंदी दो प्रावधान आ एक मिलेगा आपको अनुच्छे 342 यहां से प्रश्चन बन सकता है, अनुच्छे 342 और एक आपको मिलेगा अनुच्छी 5 भी मिलेगा, अनुच्छी 6 भी मिलेगा, इससे संबंधित है, जैसे आएगा मैं आपको समझाता चला जाऊंगा, अनुच्छे 362 देखिए, भारत के राजपती राजपाल के परामर्ष पर किसी जनजाती समयों को सूचि बद्ध कर सकते हैं, किसे अधिकार है? भारत के राजपती को, कौन से समुदाये जनजाती कहलाएगी ये निर्णे करने का अधिकार किसको है? राजपती को, राजपती अनुच्छे 342 के तहट संबंधित राज्यों के राजपाल से परामर्ष लेकर उन आदिवासी समूहों को या जंजाती समूह को सूची बद्ध करते हैं जन जाती समू के भीतर घोशित करते हैं या सूची बद करते हैं तो एक प्रावधान आपको पता होना जा कि राश्पती। एक केंद्री सूची होती है और एक राज्य की भी सूची होती है राज्य भी अपने राज्य में कुछ लोगों DSPT पर जन जाती समू तो हmbज राश्ट्री स्तर पर चाहिए तो राश्ट्री स्तर पर ये प्रावधान अनुच्छे 342 में है इसमें ये शक्ति राश्पती को है और अगर वो जन्जाती समूः यहां सुची बद्ध हो जाती है अनुच्छे 342 के तहट तो फिर पूरे भारत वर्ष में वो एक ट्राइबल गुरुप कहलाएगी और उसे सेंट्रल की नौकरियों में और वो सारे सुविधाई मिलेंगी आरेक्षन का लाब मिलेगा ठेक है अब 342 में वो जन्जाती समूः सुची बद्ध किये जाते हैं किसके द्वारा राश्पती द्वारा तो 36 गल की कितनी जन्जातियां 216 32 मतलब आप जानते हो समिधान यदी आप नहीं जानते हो तो आप क्या है समिधान भागों में भी बद्ध है परतेक भागों के अंदर प्रतेक भाग ! कहें तो आप बोलोगे, अगर आप भाग पूछे तो भाग 20 कहेंगे, अनुचे पूछे तो अनुचे 342 कहेंगे, ठेक है, और 36 गर की कितनी जन जाती है, सुची वद्ध है, बायालिस, समिधान अनुचे जन जाती देखो, एक आदेश जारी किया गया है, जिसका आदेश का नाम ह राश्पतिन एक आदेश जर्गया समिधान अनुचे जन जाती आदेश 1950, इसी के तहट जन जाती समूझ जो है, अनुचे 342 और भाग 20 के तहट सुची बद्ध किये जाते हैं, सुची बद्ध किये जाते हैं मतलब उनको सुचियों में डाल दिया गया मतलब वो ट्राइब अनुचे 5 और अनुचे 6 समिधान में आपको दो अनुचे मिलेंगी, समिधान यदि आपने नहीं पढ़ा है तो हो सकता है, लेकिन आपके अबल जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे ही रखिए, अनुचे 5 और अनुचे 6 क्या है यहाँ, अनुचे 5 में अनुचित छेत्रों एवं जन जातिये छेत्रों का प्रशाशन एवं नियंत्रन अनुचित छेत्रों तथा जन जातिये छेत्रों का प्रशाशन एवं नियंत्रन समिधान में भाग और अनुचेत्रों के अलावा आपको अनुचियां भी मिलती है जिनकी संख्या 12 है तो जन जातियों से जो सम्बंदित है वो अनुचि पांच और अनुचि छे है अनुचि पांच में कहता है कि अनुचित भारत में किसी भी राज्य में सारे राज्यों में या संग शाशी प्रदेशों में अनुसूचित छेत्र तथा जन जाती छेत्रों के प्रशाशन वन नियंतरन का प्रावधान किया गया और वो कौन करेगा उस राज़े का राज़ेपाल, किसके हाथे में होगा उस राज़े के राज़ेपाल. इसका मदलब ये है ये पूरा भारत है भारत में माल लीजिए एक राज्य है हमारा सचतीस गड़ ठेक यहाँ पर किसी छेत्र को किसी भी राज्य या संग शार्शी प्रदेश में किसी छेत्र को अनुसूचित छेत्र scheduled area या फिर tribal area ये घोशित करने का अधिकार किसका है तो यह देख लीजिए यहाँ केंदर में कौन बैठा होता है राज्य प्रदेश राज्य में तो राजपती ही पूरे भारत में किसी भी राज्य या संग शार्शी प्रदेश के भीतर किसी छेत्र को अनुसूचित छेत्र य त्याwideal चेत्र जन जाती है और ग répondre गोषत करने का अधिकार किसका है समимо में बाषपति तो पूरे भारत का होता है और यह राज है मामलो सीजी है तो सीजी में कौन होता है राजिपाल होता है तो एक बात के लिए रख लीजिए कि पूरे भारत में किसी भी राज्य या संग शाषी पदेश में कौन सा छेत्र अनुसुचित छेत्र गोशित किया जाए कौन सा छेत्र जन जाती है छेत्र गोशित किया जाए यह किसके हाथों में राज्य ठेक जो सारे राज्यों में जो भी अनुसुचित छेत्र घोशित हैं इन अनुसुचित छेत्रों पर प्रशाशन वन नियंतरन किसका होगा राज्य के उस राज्य के राज्यपाल का जिस राज्य में वो अनुसुचित छेत्र शामिल है अब देखिए इसमें राज्यपाल के पास क परंपरा के वहां खोते हैं, जब हमारे पूर्वज बंदर थे, वहां से विकसित हुए, तो हम लोग विकसित होते चले गए, हम आगे चलकर बढ़ते चले गए, शेहरों की उर्पलायन कर गए, हम मौडन हो गए, आधुनिक हो गए, और वहीं पर कुछ लोग जो है, अपनी जड़ों से जोड़े रहे, मतलब जंगलों से बाहर ही नहीं निकले, ठेक, तो अब उनको संरक्षित रखना, उनको संरक्षन करना, ये भी सरकार का दाई तो है, तो सरकार ने, उन्हें आधिवासियों को संरक्षित करने के लिए, सुरक्षित रखने के लिए, ये अनुसुचित छेत्र गोशित करते हैं इसका अर्थ यह हुआ कि उस राज्य के राज्यपाल को यह शक्ति प्राप्त हो गई है कि वो केंद्र के किसी भी कानून को या राज्य सरकार के किसी भी कानून को इस अनुसुचित छेत्र में लागू होने से रोकने की शक्ति रखता ह आम तोर पे हम क्या देखते हैं अगर संसद ने कोई कानून बनाया है तो वो पूरे भारत पर लगू होगा और राज्यों में हमने देखा कि विधान सभा से कोई अगर विधान मंडल कोई कानून बनाता है तो वो उस राज्य में लगू होता है यही देखा हैं लेकिन अनुसुचित छेत्रों में राजपाल को वो शक्तियां दी गई हैं कि वो केंदर के किसी भी कानून को वो राजसरकार के किसी भी कानून को इन अनुसुचित छेत्रों और जनजाती छेत्रों में लागू होने से पूनता रोक सकता है या फिर अनुसुचित या जनजातियों के हित को ध्यान में रखते वे उस कानुन में कुछ फेर बदल कर शंचोधन कर उसे उनके अनुकूल बना कर लागू कर सकता है तो जब हम पढ़ रहे हैं कि अनुसुचि पाच के तहर सारे राज्यों में जो गोशित अनुसुचि छेत्र या जनजातियों छेत्र हैं वहां का प्रशाशन वर नियंत्रन किसके हातों में होगा उस राज्य के राज्यपाल तो राज्यपाल के पास ये शक्ति है कि वो केंदर के किसी कानून को या फिर राज्य के किसी भी कानून को वो अनुसुचित छेत्रों में लागू होने से पूंड़ता रोक सकता है या फिर उन जनजातियों के हित में उन कानूनों में फिर बदल कर उनके अनुकूल बना कर उसे लागू कर सकता है ये बात समझ रहे हैं ठिक आसल में समिधान आप मुझसे परहेंगे तो और ज्यादा clarity आएगी लेकिन मुझे लगता ने कि यहां उतना typical है जो भी बता रहा हूं ये समझ गया और क्यों किया गया ऐसा जन जातियों कि हित में कैसे अगर माल लीजिए देखे क्यों किया गया जैसे हमारा अबुजमार छेतर है अबुजमार तो एक tribe है अबुजमारिया ये आज भी जंगल के भीतर घने जंगलों में निवास करती है और आज भी ये शहर से बाहरी दुनिया से अपरिचित हैं आज भी मतलब हमारे ये बहुत सारी आदिवासी जंग जातिया है लेकिन उनका connection शहरों से बना हुआ है आते जाते हैं जैसे आप बहुत जो हलबा और गोंड इनको देखते हैं आप यादनिक हो चुके हैं इनका connection है सिक्षा पराप्ते कर रहे हैं शहरों से connection है इनका लेकिन अभी भी कुछ जन जातियां ऐसी हैं जो अभी भी घने जंगलों में ही सीमित रह गई हैं और उनके लिए हम aliens हैं अगर हम लोग वहां कहीं पहुँच जाएंगे से कपला लट्ता पहिन के तो वो लोग बोलेंगे कईसा बेश्रमाद भी कपला लट्ता पहिन के गुम रहा है वो लोग आज भी पत्ताला पेट के गुमते हैं वही हमारे पूरवज जैसे मतलब पुरानी जब सब्वेता शुरू ही थे जैसे रहते अच्छा एक तो एक हम से डरेंगे भी है ना तो फिर पता चला कि अवल तो ऐसी जगा आप जाओगे तो पहले ही दूर सही बार से गोद देंगे अलियन आया है अग गाड़ी ओरी लेके चले गए तो पता नहीं कौन सा हथियार लेके आया है दूर सही भाला और तीर मार के गोद देंगे लेकिन मानो जनजातियों से ज़्यादा खातर नहीं कि हम आधुनिक मानो है जितने क्रिमनल उमनल है पता चला अपरात करके उनी घने जंगलों में छिपने के लिए चले गए बंदूक और उससा भातियार लेकर तो वहाँ जाएंगे तो जनजातियों उन ट्राइबल्स को रुकसान पहुचाएंगे जबकि सरकार सारे प्रयास कर रही है कि वो जनजातियों जो हमारी परंपरा के वहाँ है हमारी मानो सबिता और संस्कृति के वहाँ है उन्हें सुरक्षित रखा जाए क्योंकि इनकी जनसंक्या बहुत तेजी से घट रही है इनकी विशेश बोली है इनकी विशेश परंपरा है इनकी विशेश संस्कृति है इसको सुरक्षित और सरकार का दाइत वह इसलिए तो यह सप्रावधन किये गए है तो अब वहाँ पर आपके पास एक मौली क अधिकार है ना एक मौली क अधिकार है कि आप भारत के किसी भी छेतर में आबाद रूप से संचरन कर सकते है कहीं भी आपको वीजा लेनी की जरुवत नहीं है आप मद्धपदेश चले जाएए केरला चले जाएए पूरे भारत वर्ष में आप कहीं भी बस में बैठिये टिकट कड़ाईए पहुंच जाएए आपका मौली क अधिकार है लेकिन आपके उस मौली क अधिकार को यहां रोका जा सकता है क्यों? क्योंकि उस राज के राज़िपाल को यह शक्ति है कि केंदर के किसी भी कानून को या राज के किसी भी कानून को वो वहां लागू होने से रोक सकता है आपके मौली क अधिकार को भी रोका जा सकता है गए आप अबूजमार के जहां अबूजमारिया जंजाती रहती वहां खड़े हो गए और आपको वहां के जो अधिकारी हैं बाहर ही रोक रहे हैं जाके बोलोगे don't you know I have this fundamental right I have the fundamental right to move freely anywhere in any part of the India तो बोलेगे बेटा महूल मालूम है लेकिन तोला नहीं मालूम है यह अनुसूची छेतर है यहां तुम्हारे मौलिक अधिकार को रोका जा सकता है है ना वरना मैं तुमको जाने भी दे दिया तो तुम वापस आओगे नहीं है ना बोद दिये जाओगे अंदर ही जाकर तो आपके तो इस छेतर का आप इंपोर्टेंस समख रहें इसलिए कुछ रिसर्चर्चर्ज और वह जो रिसर्चर्चर्ज होते हैं कुछ वह विशेस अनुमति से वहां भेजे जा सकते हैं उन्हें अनुमति दी जा सकती है लेकिन आपका मौलिक अधिकार भी यहां रोक द किया जा सकते हैं आपको वहां रोका जा सकते ही यह रही बात किस की अनुसूचि पाँच इसका मूल समझ गए हैं अनुसूचि पाँचे तहель भारत के किसी भी हिस्से में अनुसूच चेत्र और जन जाती चेत्रों का प्रशाशन में नियन घंत्रम बो किसके हाथ में होगा उस राज्जी के राज्यपाल के और राश्पती को यह अधिकार है कि वह भारत के किसी भी राज्जी असंग शाशी प्रदेश में किसी भी हिस्से को अनुसुची 6 तर भोशेत कर सकता है ठीक अच्छा उसके बाद अनुसुची 6 देखिए अनुसुची 6 में इसको थोड़ा सा सीवित कर दिया गया है कैसे सीवित कर दिया गया यहाँ करणा चार राज्जों तक सीवित किया गया असंप मेगाले तरिपूरा मिजोरम इन चार राज्यों में जो जन जातिय छेत्र है इन चार राज्यों के बात कर रहा है बागी सारे पूरे राज्यों समशाशी प्रदेश यहां कवर हो गए लेकिन केवल विशेश तोर पर पूर्वत्तर राज्यों पूर्वत्तर राज्यों में भी सभी नहीं केवल यह असम में गालेव त्रिपुरा और वेजोरंग इन जंजाती छेत्रों का प्रशाशन वा नियंत्रण प्रशाशन वा नियंत्रण के विशे में यहां दिया गया है नियंत्रण, ठिक, और यहां क्या बताया गया फिर वही बात, कि भाई यह special tribal यहां पूरे tribal राजी हैं, यह सब, tribal राजी में यहां जो भी जनजाती छेत्र है, यहां का प्रशाशल भाव नियंत्रण, तो आप असं का जो एक autonomous छेत्र है न जो कुछ जिले होते हैं, यहां पर क तो राज्य है ट्रायबलाजिश्य है तो यहाँ पर किले जैसे बोडो लेंड और ऐसा कुछ यह शाशित्व जिले ओटो नम जिले तो यहाँ पर जो प्रशाशन वनियंतरन किसके हाथों में राश्पती के हाथों में ही रहेगा लेकिन मेघाले त्रिपुर और मिजुरम के जो जन्जाती छेतर है यहाँ का प्रशाशन वनियंतरन किसके हाथों में राजपार यहां पर राशपती तय करेंगे केंदर के कोई कानून वहां लागु हो या ना हो या फिर जनजाती के हित्में अपने हिसाब से संशोधित कर लागु कर सकते हैं बाकि मेगाले त्रिपुरा और मुझरम जैसे राज्यों में जो जन्जाती छेत रहे हैं यहां का प्रशाशन नुवा नियंतरन किसके हाथे होगा उस राजी के राजिपाल यह बाते क्लियर है कोई सवाल कोई डाउट कोई से नोनी नोना अच्छा हमारे यह लड़के के बाबू मुच्छतिस गड़ ज्यादा आधनिक है अच्छा अनुसुची पांच और छे क्लियर है आईए समधानी प्रवजान आप सी समिधान में पढ़ते लेकिन इससे जोड़ा हुआत मैं बोला समझा दू आईए यह समझ गए आप भारत के राश्पती ने 2003 में एक आद आदेश 2003 यह आपको याद होना चाहिए यह अधिनियम यह आदेश राश्पती का यह आदेश क्या नाम है इसका अनुसुचित छेत्र चतीज गड़ जारकंड और मद्वदेश राज्य आदेश 2003 तो यह आदेश जारी किया इस आदेश के अनुसार 20 फरवरी 2003 20 फरवरी 2000 य अनुसुचित छेत्र गोशित किये गए चतीज गड़ में इस आदेश के माध्यम से अनुसुचित छेत्र सभी किवल चतीज गड़ में नहीं चतीज गड़ समय जारकंड मद्वदेश में भी लेकिन हमाएं चतीज गड़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है तो 20 फरवरी 2003 को चतीज गड़ में अनुसुचित छेत्र अनुसुचित छेत्र बनाये गए गोशित किया गए देखिए कि इस सिती क्या है यह देखिए सर्गुजा संभाग एक तरफ से चलते हैं सर्गुजा संभाग सर्गुजा जिला बल्रामपूर सुरशपूर कोरिया जश्पूर जश्पूर यहां तक चलो अभी बरतमान सर्गुजा संभाग में कौन सा चीज कौन सा बच गया है कोई लाव बचा है तो है कोरिया है कोरिया है कोрьिया के और कोरिया है तो अनुसुचि छेतर जो है अभी उसके बारे में डेटा अंग तो अभी आप जान पाओ कि अभी जिला बना है तो le acontecer je यही ठीक तो सर्गुजा संभाग के आप यह माल लीजिए कि वर्तमान परिदेश्य में मनेंद्रगार चिर्मीरी भरतपूर को छोड़ के अनुसुची छेतर कहां कहां है सर्गुजा संभाग में सर्गुजा बल्रामपूर सुरजपूर कोरिया और जश्पूर को कि मैं इसको आपको चार्ट में ले आता हूं तो अभी हम यहां से भी कॉश्चन बन सकता है ना चतीज गड़ में अनुसुची छेतर ठेक तो यह तो आपन जानते हैं सर्गुजा संभाग उपर वाला यह यह है आपका सर्गुजा संभाग तो सबसे पहले उपर से पकरते हैं कि सर्गुजा संभाग में कौन-कौन से जिलों में अनुसुची छेतर है ही और इस हिसाफ से आपन देखेंगे तो पूरा सर्गोजा संभाँ पूर पुर्ण सर्गोजा संभाँ यह पूरा ट्राइवल बेल्ट है तो सर्पूरा सर्गोजा अनुसूची छ्थ्र है जिले है बात क्लिए रहा है फिर उसके बाद बारी किसकी आई विलासपूर की विलासपूर में कोर्वा गॉरेला पंड़ा मारवाही तीन होगा तीन चलिए यह जो है यह आपका विलासपूर संभाग है किया बोला कोर्वा यह हो गया एक अनुश्जी चेत्रक कोर्वा एक विलासपूर में पूरा नहीं विलासपूर पूरा नहीं विलासपूर में वता रहा हूं कि निरिक्षक मंडल एक मंडल है उसमें कौन सा कोटा पूरा बिलासपुर नहीं बिलासपुर में केवल कोटा राजासु निरिक्षक मंडल यह यहां पर अनुसुची छेत्र गोशित है और गॉरेला पेंड़ा मरवाही में तीन छेत्र देखो गॉरेला पेंड़ा मरवाही जीला यह है इसमें एक मरवाही एक मरवाही तैसील है पूरी की पूरी मरवाही अनुसुची छेत्र गोशित है तो एक चलो ले लिया क्या गॉरेला पेंड़ा मरवाही में मरवाही ठीक फिर गॉरेला जो है गॉरेला जो है उसमें दो यूनिट हिसको मालने ते गौरेला में दो यूनिट गौरेला वन है गौरेला 1 और गौरेला 2 दो खरता बिलासपूर संभाग में ज्लेत आपको पता है मोंगिली गौरेला पर्णरा मार वाही यह बिलासपूर् यह कोर्बा यह जांगीर चापा यह सक्ती यह गाईगर यह सारंगर विलैईगर O सॉरी बिलासपूर संभाग के जिले लेकिन पूरा बिलासपूर संभाग नहीं बिलासपूर संभाग में तीन चीज़ा याद रखेंगे एक आपका कोर्बा जिला पूरा और बिलासपूर जिले में केवल कोटा राजसुनी रिक्षक मंडल और गौरेला पेंडरा मरवाही भी गौरेला टू प्रश्ण यहां से बनेगा तो अच्छा बनेगा ठीक है जंजाती विकासखन मतलग यह जो आपको मरवाही देखो हमारे ट्राइबल जंजाती विकासखन भी बनाए जाते हैं आगे आप पढ़ेंगे जंजाती विकासखन तो पूरा का पूरा हमारे यहां इस राइगार जिले में पूराइबल और ना इस राइगर जिले में कौन कौन सा एक धरम जाएगाड एक धरम जाएगाड दूसरा घर घोड़ा घर घोड़ा पीसरा खरसिया भी होगा लेलूंगा भी है और तमना लेलूंगा और तमना तो यह मिलकुल यहाँ प्रश्णा बन सकता है तो बिलासपुर संभाग में अरुसुची छेतरों के लिए हम चार जिले देखेंगे एक गौरेला पेंड़ा मारवाही एक कोरवा एक बिलासपुर एक रायला मतलब बिलासपुर संभाग में अब कौन कौन से छूट गए जो अनुसुची छेतर बिलकुल नहीं है लेकिन इस विलासपुर संभाग में जितने जिले हैं उसमें से एक गही जिला और बाकि जिले बिलासूरी पूरा नहीं की ओल कोटा राजसुनि इरिशक मंदल जो है वह वह अनुशूचीralगोशित और राइगर में चले जाते हैं तो हमको मिलेगा बालोद बालोद दुर्ग दुर्ग जो आपका है वहां केवल आपको क्या मिलेगा बालोद यह यह है आपका यह दुर्ग संभाग है यह आपका कबीरधाम यह आपका खेरागार छुचकदल गंडई यह लाजनाद गाहन हला यह मोला मानपूर अंबगर चोखी यह मालोध यह दुर्ग यह बे दो Nos संभाग में बालोद एक दिखाई देगा और एक मोला मानपूर अमबगर चोकी बालोग में कौन सा डॉंडी आदिवासी विकास खंड बालोग में केवाल एक पूर्णा नहीं है ना बालोग में केवाल एक कौन सा डॉंडी डॉंडी जंजाती विकास खंड और मोला मानपूर अमबगर चोकी में देखो, यहां तीन है, चौकी, मानपूर, मोहला, तीन, तीन जन जाते विकास खान, एक तो चौकी, एक, मानपूर, और एक, मोहला, इसी यहां पैदा हुआ था मैं, मोहला, इसी लिए थोड़ा साँ, मैं आदिवासी, ना होते हुए भी आदिवासी क लुक आगया है, वहां मानपुर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मानपूर-मान-पूर-मानपूर-मान-पूर-मान-पूर-मान-पूर-मान-पूर-मान-पूर-मान-पूर- वह भुषे अंबागर्चो की एक ही बोडते हैं देले कि है ने लेकिन देखो एक ही तैसिल में विकास खांड जन जाती विकास धमतरी, गरियाबंद, महासाद, यहाँ पर गरियाबंद में आ जाएगे, गरियाबंद में आपका बिंदरा नवागर तैसील में तीन जन जाती विकास खंड है, देखे, यहाँ एक तैसील है, एक ही तैसील और इसका नाम क्या है बिंदरा नवागर तैसील, गरियाबंद कौण कौम सें ? घरिया बंध मैनपूर ओर चूरा अ यूया लेकिन इस सब को छोड़ना नहीं चाहता न ये हैं यह नो कि कि यहां पर एक तो और दामतरी दामतरी और गर्याबंद तो गर्याबंद भुषित नहीं यह है जंजाती विकास खण शुरा धमतरी में और इसका नाम क्या है नगरी सिहावा नगरी सिहावा जंजाती विकास खण या तो जंजाती विकास खण बोल देगा या फिर आदिवासी भीकास खंड बोल देता न एक आगते देखे लिए रैपूर संभाग में ड़ह संंभाग में किवल दोही छिले भंतरी यह हो गिंद्रा नभगर तैसी बिंद्रा नभगर तैसी beginnen जंजाती भिकास खंड है करिया एक बंफ चुरों और वगडर में धमतरी में एक जन जाती विकास खंड, सियावा नगरी आदिवासी विकास खंड, तो यह हो गया, उपर से देख लो एक बार और पूरा सर्वुजा संभाग, सर्वुजा संभाग कर सभी जिले, ठीक, फिला आते हैं बिलासपुर संभाग में, बिलासपुर संभाग में केवल चार जिले एक तरफ से शुरू करो गॉरेला पेंडरा मारवाही आंशीक है कि पूर्ण है आंशीक रूप से गॉरेला पेंडरा मारवाही में तीन आदिवासी विकास खंड एक आपका गॉरेला आदिवासी विकास खंड एक गॉरेला आदिवासी विकास खंड दो गॉरेला में दो आद कटा राजयर सुरी रिखक मनडल और इदर राज़गण में आजाए राए दर में में 5 जंजाती विकास खंड में भाश्या चलम रा जाते है ले लूगा सम्वाओ ऑफिर आ जाते हैं अपनी संवामाल होको फो दो जिल मेंorable वालोद है और एक मोला मानपूर अम्भागर चोटैख ज्टैसरे जयूं यह फे बालोद आंशिक है की फूंड है ऐंशिक है कौन आधिवासी विकास खण दॉंडी अधिवासी विकास विद्रा नवागर तहसिल में तीन जन्जाती आदिवासी विकास खंड हैं जिने अनुसुचित शेत्र गोशित कौन कौन से गर्याबंध मैंपोर चुरा अब बगल में धमतरी में आ कौन सा नगरी सियाबंध में पूरा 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 जिला वस्तर का पूरा जिला ठीक बश्तर पूरा संभाग मतलब यह जो आपका शुरू हुआ यह पूरा आपका जन्जाती अनुसुचित जन्जाती चेत्र है ये पूरा, उपर वाला ये कांकेर, ये कुना गाउं, ये नरायनपूर, ये दंतेवाला, ये वस्तर, ये सुक्मा, ये बीजापूर, तो बड़ा असान है, पुरे चत्तीज गड़ में अनुसुची छेत्र, राश्पती आदेश कौन सा है? अनुसुची छेत्र, चत्तीज गड़, उडीसा, चत्तीज गड़, जारखन, मद्यपदेश, आदेश, दोजार, तीन, इसके अनुसार चत्तीज गड़ में इतने छेत्र, अनुसुची छेत्र, भोशेत किये गए, ठेक है? तो उपर और बीचे का कोई दिक्कत ही नहीं है? अनुसुची छेत्र गोशित है, या इन में से कौन से? आंशिक रूप से अनुसुची छेत्र गोशित है, यह एंगल से कोशन बनेगा, ठेक, तो उसे बहुत अच्छा है, ऊपर सरगुजा संभाग पूरा, नीचे बसर संभाग पूरा, का होग इनो नहीं? अरे, MCB वो, होगा ना पूरा वो, जब कोरिया पूरा है, तो उसी में से कटके MCB बना, तो भी होगा ही होगा, ना? ट्राइबल, जो वहाँ ट्राइबलों की संख्या बहुत होगी, तभी तो पूरा जिला घोशी था ना, अब MCB आधा कटके MCB बन गया, यह दखो, यह हिस्सा, यह हिस्सा कटके क्या बन गया, यह MCB हो गया है, मनेंगर चिर्वी भरतपुर जिला, और यह कोरिया, पूरा हो तो अनुशुची छेत्र बिलकुल नहीं है, मोह गेली नहीं है, जांगीर चापा नहीं है, सकती नहीं, बाकी 4 जिले, 4 जिले अनुशुची छेत्र हैं, इसमें सर्पूर्ण ता alienुची छेत्र जिला कौन सा है, कॉर्भा, बाकि 3 जो बचे आंशिक हैं, हैना, फिर आपन द अब बस्तर पूरा ठीक ध्यान रहेगा चलिए आगे बढ़ते हैं जिले जो पूर्णता है अनुसुची छेत्र के अंतर गया थैं बस्तर संभाग पूरा कोई डिक्कत पूरा सर्विजा संभाग सभी छे जिले पूरा कोई दिक्कत नहीं आए बिलासफर संभाग का कोर्बा एक बचा है बिलासफर संभाग का एक मतला इधर छे जिला यह साथ जिला और एक बिलासफर छे साथ तेरा और चाउदा चाउदा जिले पूर्णता अनुसुची छेत्र है ठीक है आई आई आशिक रूप से अनुसुची छेत्र बताने की जरुवत नहीं आपके नोट्स मे आशिक रूप से एक जिला आता है कबिरधां यह देखूं आपके नोट्स में हैं आशिक रूप से लेकिन इसका विकास खन नहीं बताया गो भी को आंशिक रूप से अनुछूची छेत्रे आदिवासी उपाई ओजना चेत्र के अंतरकत आने वाले जी ले एक डेटा है बस उस इस डेटा को रख लिए आपन अनुछूची छेत्र वाला अब आपन क्या देख रहे हैं यह यहां अब एक देखिए आंशिक रूप से अनुसुचित छेत्र आंशिक या आदिवासी उपायोजना ट्राइबल सब्लान रीजन ट्राइबल सब्लान रीजन के अंतर का ताने वाले जिले अलग डेटा आगे ना उससे अब अलग हो आजाओ धंतरी गर्याबन बलोदा बाजार भी सब्लान रीजन अद्र विकास के लिए सब्लान रीजना उसके अंदर गर्दे शामिल राइपूर संबाग यह उत्रा इंपॉर्टन नहीं लेकिन फिर भी कोई भरोसा नहीं क्योंकि पीस्टी में आप देख रहो च्छतीस गर्में खोट-खोट-खोट के जा रहा है तो प् विलासपूर संबागे के बस्तर लिखें आपका नोट्स में भी लिग गया है क्या करेक्शन करवाना है नोनी विलासपूर रायगार जांगी चापार मुंगेली आई अब इधर देखें 36 गर्में जन जातियां अनुछे 342 के तहर पूरे भारत में लगबग कितनी जन जातियां सूची वद्ध है 705 जन जातियां सूची वद्ध है उसमें से 42 जातियां 36 गर्की है और इन 42 जन जातियों में यह देखो साथ साथ को पीवी टीजी का दरजा दिया गया है पीवी टीजी अब इसको सुनो यह क्या है इस फेक्रिकोलर्ली वनलबल वनललरबल श्रायबल गोप्स्व ज्ट्रायबल गोप्स्व गरवंब्स्व ए हैंए विशेश रूप से पिछली हुई जन जाती या विशेश रूप से कमजोर जन जाती आपके नोट्स में है कही न कही होगा फॉल फार्म भी लिखा होगा याद होना ची कुछ चीज़ा ऐसी होती है जिसके फॉल फार्म पता होने ची कई बार वाइब्रिवेशन वाले पूर्शन पूर्श देता है पीवी टीजी पर्टिकुलर्ली वॉल्नरबल ट्राइबल ग्रॉप हिंदी क्या है विशेश रूप से कमजोर जनजाती या विशेश रूप से पिछली हुई जनजाती तो हमारे 36 गण में जो 42 जनजातिया है इसमें साथ जनजातियों को पीवी टीजी गोशित किया गया है केंदर सरकार द्वारा अच्छा नई साथ कुल मिलाकर है जिसमें से पांच केंदर सरकार द्वारा गोशित है पांच जनजातिया विशेश गड़ की 42 जंजातियों में वो कौन कौन सी जंजातियां है जो पीवी टीजी स्टेटस है जिनके पास यह पीवी टीजी के तहट आते हैं और यह देख लो पांच केंद्र यह राश्वति द्वारा घोशित देख लो पहले अबूज और यह पांच प्रश्र यहां सभी बन गया कि कितनी जन जातियां पीवी टीजी मतलब विशेश रूफ से कमजोर जन जातियां या विशेश रूफ से पिछली जन जातियों के शेड़ी में साथ साथ में से पांच केंद्र सरकार द्वारा पीवी टीजी गोशित हैं कौन कौन सी अबूज मारिया बैगा पहारी कोरवा कमार विरहोर केंद्र सरकार द्वारा गोशित पांच जन जातियां जो पीवी टीजी स्टेटस है कौन कौन सी अबूज मारिया बैगा पहारी कोरवा कमार विरहोर और राज्य सरकार द्वारा पंडो और भुँजिया, राज्य सरकार द्वारा दो जण्जातिया जो PBTG गोशित है, पंडो और भुँजिया, भल्दी राम भुजिया याद आरा होगा, इसलिए हस्र रहे हो तुम लोग, है ला, किसको याद करें पकोड़ा यहाँ पारी को रोग पकोड़ा बोल रही है ठीक है एक कोशन आपका यहाँ से बन सकता है कि 36 गड़वे बैले इस जंजातियों में एक कोशन की कितनी जंजातियां पीवीटीजी है साथ साथ में से कितनी केंद्र सरकार या राश्फती द्वारा घोशित है पांच राज्य सरकार ने दो तो राश्फती द्वारा घोशित पांच पीवीटीजी अबुजमानिया बैगा पारी कोरवा कमार बुझिया एव गिरहो और राज्य सरकार द्वारा प जितने नहीं आए है ना वीडियो डालना ने ग्रूप में और नोर्स कल दोबारा देना नहीं जो बिना बताए बिना सूचना दे गया बजाते हैं नोर्स नहीं मिलेगा हुँए पीवीटीजी विशेश रूप से कमजोर जंजाती समू कहा जाता है ट्राइबल ग्रॉप्स है ना इंग्लिश फॉल फाम लिखाव है अब इसे डिफाइन किया जाता है देख लो कभी लटके जटके कोशल बन गया तो जो जंजातिया आर्थिक रूप से कमजोर है ना पीवी जंजातियों की विकास दर्द जीरो या नकरात्मक विकास दर्द इनका विकास का जो पैमाना या तो जीरो है या नेगटिव चला गया है तो ऐसे जंजातियों को जो है चिन्नित किया गया और इन्हें पीवीटीजी में शाविल किया गया है ठीक है नोट पूरे भारत में 70 में से 5 क्योंकि 2 तो राज्य सरकार ने किया अब इदर आईए जन जातियों को ST सूची में शामिल करने की प्रक्रिया कैसे किसी ट्राइबल किसी समू को जन जाती समू में शामिल कर सूची बद दिखिया जाता सबसे पहले इस समंद में राज्य विधान मंडल में प्रसाव पारित किया जाता सबसे पहले माल लो यहां 36 गर में आप कोन बनगे मुख्य मंतरी विष्णु देव साय विष्णु देव साय अब मंतरी बनगे आदिवासी है है ला साय साय उमीद करते हैं कि विष्णु देव साय अब साय साय भरती निकालेंगे साय साय भरती प्रक्रिय पूरी होगी है ला और साय साय जो है 36 गर में विकास होगा साय साय किसानों को बोनस मिलेगा साय साय सब काम होगे बस उमीद यही करते हैं कि विश्रिदेव साहफ साहें साहें ये सारे कारे करें है ला अन्य जैसे राजनेतिक दल अकसर जैसा करते साहें साहें भरष्टाचार साहें साहें ट्रांसफर कर दो अधिकारियों का जिससे ट्रांसफर व्यापार चले या साहें साहें जो है तो वैसा ना हो उमीद की जाती है क सरकार जो आई है उसने सीख लिया होगा कि हमारे काका जो है उन्होंने उनकी इतने confidence में थे और वो confidence जानते क्यों था कि मैंने 36 गड़ के गाउं के किसानों और गाउं के लड़कों को पकड़ लिया है बोनास धान का खरीदी ये सब दे दे कर भले करजा बढ़ता जा रहा था वह बात अलग है अपने घर से दे नहीं रहे थे करजा बढ़ाते जा रहे थे दे रहे थे किसान खुश थे उनको लगा कि मैंने 36 गड़ के देखो हमारी शहर के आवादी कितनी 23.23 है हाँ इतनी ही लगबाग है बाकी जितने बचे ग्रामीर आवादी है उनको लगा इस आवादी को मैंने पकड़ लिया है खुश रखा है मतलब मुझे चुना में कोई नहीं हारा सकता एक जन्वीदा के दिरे मैं आपन मुझ मुलवा दू पत्रकार पहुच गे पत्रकारो काम क्या है आप अपना मुझ कब मुला रहे है अब मेरी खेती है euhद मेरी मर्जी होगी मुला लूंगा पहला तो नेताओं की बाद कर औना और गोरे की लाट इसका कभी भरोसा नहीं किया जाता ना उन तो कभी गोरे Bash पी खरandelा मत होना और गिलात मार देगा पता नहीं और नेता कब क्या बोलेगा कब क्या करेगा पता नहीं तो चलो साइं साइं होना चाहिए सबसे पहले उस राज्य में के विधान मंडल में प्रस्वापारित किया जाएगा कि भाईया फ्लाना समधाय को विश्णी देव साय जो है वो अनुसुच साय के प TasteLeep में शामिल करने के लिए असंकल परित कर दीया एक आब टी Есть कहाँ बहिए कए रचीस्ट्राठ्स कारेम ने कि रचे जन्यष करेंगे पर और बाए और बारत के रचिस्ट्राठ गनरल को भारत के रचिस्ट्राठ को बहेज़ा जाएगा पिर यह blij है कि मतुलäg WiFi इ आपको पता है ना तीन राश्री आयोग हैं अन्य पिछला वर्गर राश्री आयोग अनुसुचित जाती राश्री आयोग और अनुसुचित जनजाती राश्री आयोग तो अनुसुचित जनजाती राश्री आयोग के पास नैशनल कमिशन फॉर शेडूल ट्राइब्स यहां जाएगा फिर आगे भेजे कि किसको मंत्री मंदल को जो सरकार मंत्री परिषद मंत्री मंदल मंत्री मंदल अब सला देगी अगर मंत्री मंदल ना मुख्या कौन होता है प्रदान मंत्री अगर इस मंत्री मंदल ने अब परामर्स दिया सला दिया राश्पती को कि राश्पती म मौद है फालाना समुदाय को स्टी लिस्ट में शामिल कर दीजिए फिर राश्पती अपनी शक्तियों का प्रेयों करते हैं उस ट्राइबल उस समुदाय को स्टी सूची में सूची बद कर देंगे मतला वह स्टी फिक्स हो गया उसके आराम से जो का सर्टिफिकेट बन यह प्रक्रिया है ठेक ताजा विकास मतलब कुछ ताजा अभी जो इस संबन में कुछ हुए है 14 नमंबर 2022 कि लटके जटके वाला कि कभी मतलब एक परसंट होता ना किसी भी परिच्छा में अचानक वहानक प्रश्णों की संख्या कितनी होती 10 से 15 होती है जिसका हवा नहीं लगता कहां से आया उन्हीं में से एक प्रश्णी यह बन सकता है कि कौन सी तारीक को अचानक वहाने को अलाना मतलब जब पूरा तयारी हो जाए खाली समय बचा रहे ताब ऐसे छेतर को छेड़ना है वहना ध्यान मत दो कौन सा तारीक क्योंकि तारीक बहुत सार है आपको पूरे विशाय में तारीक अंबार लग जाएगा 2022 को केंद्री मंद्री मंदल ने पांच राज्यों के पांच राज्यों के आदिवासी समुदायों को स्टी सूची में शामिल करने का प्रस्थाओं को मंजूरी दे दी मतलब जो तानुच्छे 342 के तहट जो स्टी की सूची है एस्टी लिस्ट है तो पांच राज्यों के समुदायों को उसमें सूची बंद किया गया है मंजूरी दे दी मतलब सूची बंद कर दिया अब देखो कौन-कौन यहां सब बढ़िया प्रश्णा बन सकता है कर नावन और कुरी विकरन है ना री कर वान जैसा भी नाभी्यावन कर आती करशा आड देख है ईथर नारी ओंधर कूरी कि फ्रकreneा में उफनल में इथर नारी है उधर अनवा स्वीतिट हूं कि 싸ना च्छ और च्छतीस गड़ के यह है हमारे लिए जो बले इदर से पूछे ना पूछे यह पूछ देगा को च्छतीस गड़ की कौन सी जंजाती जो है हाल ही में नमबर 2022 में अनुच्छे 322 के तहट राश्वती द्वारा सुची बंद की गई बिंजिया यह बिंजिया मूल जंजाती नहीं है च्छतीस गड़ की वास्तों में यह जार खंड़ उडिसा की है लेकिन भाई रोक थोड़ी है वहीं में से कुछ परिवार आके दिरे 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 च्छतीस गड़ की इस तो इस शेत्र की बिंजिया जो थी तो इनको लाव नहीं मिलता था आदिवासी यह भी है लेकिन यह लाव नहीं मिलता था तो च्छतीस गड़ से बिंजिया को 342 अनुचेत के तरह सुची बंद किया गया कि इनुसरकार ने 2022 में मंजूरी दी ठीक बिंजिया जन्जाती के विशह में चूंकि यही है 36 गड़ से संबनती तो थोड़ा सा डीटेल जानना होगा का होगा नो नहीं तो बेहोस रहती है तू चलो चलो कल करेंगे गंटीनिया से